सुन्दन नगर का एक युवक स्वारघाट से लापता हो गया है प्रवीन शर्मा नाम का ये युवक पिछले कुछ दिनों से लापता चल रहा है जिसे खोजने के लिए परिजन वारिष्तिदार स्वारघाट में डेरा डाले हुए है प्रवीन शर्मा का सुन्दर नगर में ही अपना एक रेस्टोरेंट है प्रवीन घर से जोगिंदर नगर जाने की बात कहकर घर से अपनी गाड़ी में निकला था लेकिन बात में वापिस घर ने पहुंचा प्रवीन के गुमशुदगी की रिपोर्ट थाना सुन्दर नगर में दर्च करवाई थी सुन्दर नगर पुलिस ने जब प्रवीन के मुबाइल की लोकेशन देखी तो उसकी लोकेशन स्वारघाट पाई गई इसके पच्चात प्रवीन के परीजन स्वारगाट पहुंचे और स्वारगाट थाना प्रभारी देवानन्द चर्मा को इस मामले की जान करे थी इसके बाद पुलिस ने प्रवीन की कार स्वारगाट में ही सड़क किनारे खड़ी परे जातने रखे ठिपले भी रात पर रुकते थे फिर इन कसुच चौफ हुआ तो उसके बाद उनकी कॉल नहीं आई तो चार तारीक को मुझे भी पता लगा तो चार तारीक को फिर हम गए तो पता चला कि सौरगाट में यहां आए तो गारी साइड में खड़ी फिवड़ी यह फिवड़ी है और यहां से वह गारी खड़ी करके सीशी पीवी में उनने देखा कि गारी में टेल लिकर के और चले गये हैं अब किस बस में बैठे है यह बढ़ाने कर रहा है अब फर्दर इंक्वारी कर रहे है प्रवीन शर्माइन का नाम है और फोटो फोटो वीन की पेसिंसी टीवी से आई है और यह है अगर कहीं कोई सुने या किसी को मिले तो मेरा नंबर है थाने कि हमें कॉंटेक्ट कर ले हमें बता दे गया है त्यार होके है और कि अभी फर्दर अभी कुछ बताने जब रहा है लाइप टाइम्स टीवी के लिए श्री नैना देवीजी से सुभाज चंदेल की रिपोर्ट पर कॉल करें या अपना बायो डाटा इमेल करें hr at goelmotors.com पर goelmotors वभिन्न पदो हेतु आवेदन पत्रा मंत्रत करता है जिसके लिए अनुभवी वफ्रेशस सभी आवेदन कर सकते हैं इंटर्व्यू के लिए अभी 9418035372 पर कॉल करें या अपना बायो डाटा इमेल करें hr at goelmotors.com पर goelmotors वभिन्न पदो हेतु आवेदन पत्रा मंत्रत करता है जिसके लिए अनुभवी वफ्रेशस सभी आवेदन कर सकते हैं इंटर्व्यू के लिए अभी 9418035372 पर कॉल करें या अपना बायो डाटा इमेल करें hr at goelmotors.com पर